नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास टॉपिक के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण पॉइंटों के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम लास्ट क्लासेस के माध्यम से स्वतंत्रता के बाद भारत में जो समय-समय पर शिक्षा को लेकर परिवर्तन किए गए, समय-समय पर इस समिति का गठन किया गया और नए-नए प्रोग्राम्स चालू किए गए, तो उन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर हम डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। लास्ट कुछ क्लासेस के माध्यम से आपने देखा कि प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास टॉपिक के अंतर्गत हम कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट पर डिस्कशन कर चुके हैं और आज की क्लास में हम कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके इस टॉपिक से रिलेटेड बचते हैं उन पर डिटेल में स्टडी करेंगे, जानेंगे, समझने की कोशिश करेंगे और super tet एग्जाम्स में जो भी प्रश्न आपके इस टॉपिक के अंतर्गत पूछे जाएंगे उन सभी पॉइंटों को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का जो पहला पॉइंट है आपका वो है सर्व शिक्षा अभियान, जिसको हम शॉर्ट में SSA कहते हैं। स्टूडेंट, सर्व शिक्षा अभियान इसको SSA कहते हैं, उसको इंग्लिश में भी यही कहा जाता है, सर्व शिक्षा अभियान। तो ये इंग्लिश में भी इसको सर्व शिक्षा अभियान ही कहा जाता है और शॉर्ट में इसको SSA कहा जाता है। इसके अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका बनता है कि इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत सन 2001 में हुई थी। तो ये पॉइंट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स कि सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई थी, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई थी तो आप बताएंगे 2001 में इसकी शुरुआत हुई थी। और इसके अंतर्गत दूसरा पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि इसका लक्ष्य 6 से 14 वर्ष के बच्चों की प्राथमिक शिक्षा को गुणवत्ता सहित पूरा करने को प्रोत्साहित करना, यानी कि जो सर्व शिक्षा अभियान का जो टारगेट है यानी कि लक्ष्य है वो ये है स्टूडेंट्स कि 6 से 14 वर्ष के बच्चे, यानी कि 6 से लेकर 14 आयु वर्ग के जो बच्चे होते हैं, यानी जिनकी उम्र 6 से लेकर 14 वर्ष के बीच में होंगी, उन बच्चों के लिए प्राथमिक शिक्षा यानी कि जो उन बच-, उन बच्चों के लिए जो प्राइमरी शिक्षा है, प्राइमरी एजुकेशन है, वो गुणवत्ता सहित, गुणवत्ता सहित का मतलब होता है क्वालिटेटिव, यानी क्वालिटी के साथ उनको पूरा करने के लिए प्रोत्साहित करना जो है वो सर्व शिक्षा अभियान का मेन टारगेट था, मुख्य लक्ष्य था। तो स्टूडेंट, सर्व शिक्षा अभियान का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है। शॉर्ट में अगर आपसे पूछा जाए तो इसे SSA कहते हैं और इसका फुल फॉर्म होता है आपका सर्व शिक्षा अभियान। क्योंकि एक हिंदी शब्द है तो इसलिए हिंदी में तो इसको सर्व शिक्षा अभियान कहते हैं, इंग्लिश में भी इसको सर्व शिक्षा अभियान के नाम से ही जाना जाता है। यहाँ से दूसरा पॉइंट आपका बन सकता है, इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत 2001 में हुई। और इसका मुख्य लक्ष्य क्या था, तो इसका मुख्य लक्ष्य था कि 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं उनकी जो प्राथमिक शिक्षा है वो गुणवत्ता सहित उनको प्रदान किया जा सके, इसके लिए प्रोत्साहित करना सर्व शिक्षा अभियान का मेन मोटो था। इसके अंतर्गत एक पॉइंट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है कि इसकी जो विषय थीम है वो क्या है। तो इसकी विषय थीम है स्टूडेंट्स, सब पढ़े सब बढ़े। ये स्टूडेंट्स आपने देखा होगा कि जो गवर्नमेंट से रिलेटेड जो संस्थाएं हैं, जो सरकारी स्कूल्स होते हैं, सरकारी विद्यालय होते हैं प्राथमिक और उच्च प्राथमिक लेवल पर, उसमें आपने एक लोगो देखा होगा कि एक पेंसिल बना हुआ होता है और उस पेंसिल के फ्रंट साइड में एक बच्ची को बिठाया जाता है और इसके बैक साइड में एक बच्चे को बिठाया जाता है। इस तरीके का एक लोगो होता है और उसके नीचे लिखा होता है सब पढ़े सब बढ़े। तो ये सर्व शिक्षा अभियान की विषय थीम है, ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बता दिए हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं या फिर प्राइमरी और अपर प्राइमरी या जो एस सी ई आर टी की किताबें स्टूडेंट्स, किताबों में आप देखेंगे इस प्रकार का एक डायग्राम आपको देखने को मिलेगा जिसमें एक पेंसिल के फ्रंट साइड पर एक बच्ची को बिठा के रखते हैं और बैक साइड पर एक बच्चे को बिठा के रखते हैं और उसके नीचे लिखा होता है सब पढ़े सब बढ़े। तो सब पढ़े सब बढ़े जो ये नारा है यानी कि जो विषय थीम है वो किसका है, तो वो है आपके सर्व शिक्षा अभियान की। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस टॉपिक से रिलेटेड स्टूडेंट्स, जहां से आपके एग्जाम्स में सीधे-सीधे प्रश्न बन सकते हैं। प्रश्न इस तरीके से बनेगा कि सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत कब हुई, ये पूछा जा सकता है, या ये भी पूछा जा सकता है कि 6 से लेकर 14 वर्ष के बच्चों की प्राथमिक शिक्षा को गुणवत्ता सहित पूरा करने का प्रोत्साहन करना, ये किसका प्रमुख लक्ष्य है। तो अगर आपसे पूछा जाए तो ये प्रमुख लक्ष्य जो है वो सर्व शिक्षा अभियान का है। और इसके अलावा ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि सर्व शिक्षा अभियान की जो विषय थीम है वो क्या है, तो इसका जो नारा है वो है सब पढ़े सब बढ़े। तो ये लोगो आपके सामने आ सकता है और उसके नीचे लिखा हो सकता है सब पढ़े सब बढ़े, और ये किसकी विषय थीम है ये आपसे पूछा जा सकता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सब पढ़े सब बढ़े ये विषय थीम किसकी है, तो आप बताएंगे ये सर्व शिक्षा अभियान की विषय थीम है। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को भी समझ पाए होंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स आपके लिए है N P E G E L, यानी N P E G E L, N P E G E L का फुल फॉर्म होता है आपके लिए students national programme of education for girl at elementary level, यानी national programme of education, national programme of education for girl at elementary level, यानी एट एलिमेंट्री लेवल इसको हिंदी में कहा जाता है प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं के लिए राष्ट्रीय शिक्षा कार्यक्रम। यानी एलिमेंट्री लेवल का मतलब होता है प्रारंभिक शिक्षा, तो प्रारंभिक स्तर पर यानी एलिमेंट्री लेवल का मतलब होता है प्रारंभिक स्तर, तो प्रारंभिक स्तर पर गर्ल्स यानी लड़कियों के लिए है, तो बालिकाओं के लिए, और नेशनल प्रोग्राम एजुकेशन को कहा जाता है राष्ट्रीय शिक्षा कार्यक्रम। तो ये एक तरीके से N P E G E L का फुल फॉर्म अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे national programme of education for girl at elementary level, और इसको हिंदी में कहा जाता है प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं के लिए राष्ट्रीय शिक्षा कार्यक्रम। इसके अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए है स्टूडेंट्स। तो N P E G E L के अंतर्गत जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है वो सबसे पहला पॉइंट बनता है कि सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत अलग से अपवंचित एवं साधन विहीन बालिकाओं को शिक्षा संबंधी विशेष योजना, यानी कि जो ये है SSA के तहत सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत अलग, यहाँ पर स्टूडेंट्स ये हो जाएगा आपके लिए अलग, थोड़ा सा टाइपिंग एरर है ध्यान रखिएगा, अलग से अपवंचित, अपवंचित एवं साधन विहीन, यानी कि जो अपवंचित का मतलब होता है जो वंचित हो जाते हैं किसी सुविधा को प्राप्त करने से, वो अपवंचित कहलाते हैं। और साधन विहीन यानी कि जिनके पास कोई साधन नहीं होता, जो साधन रहित होते हैं, ऐसे बालिकाओं की शिक्षा संबंधित, यानी कि ऐसे बालिकाओं की शिक्षा संबंधित जो विशेष योजना है, यानी कि जो बालिकाएं, जो गर्ल्स अपवंचित होते हैं या फिर साधन विहीन होते हैं, जो छूट जाते हैं किसी दूर दराज क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं, जो शिक्षा की मुख्य धारा से जुड़ नहीं पाते हैं, जिनके पास साधन नहीं होते हैं, साधन पर्याप्त रूप से पहुंच नहीं पाते हैं, इन बालिकाओं के लिए शिक्षा संबंधित एक विशेष योजना है जिसका नाम है N P E G E L, यानी national programme of education for girls at elementary level. ये स्टूडेंट सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत ही इस N P E G E L को लागू किया गया था। अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो इसकी शुरुआत आपको बतानी है कि जुलाई 2003 में इसकी शुरुआत हुई थी। यानी कि आपसे सीधा-सीधा पूछा जा सकता है कि N P E G L की स्टार्टिंग कब हुई, तो अगर आपसे पूछा जाए N P E G L की स्टार्टिंग कब हुई तो आप बताएंगे जुलाई 2003 में, क्योंकि आपको पता है सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई 2001 में, और जो N P E G E L programme है ये आपके सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत ही इसको लागू किया गया है, तो कहीं ना कहीं इसके बाद में ही इसकी शुरुआत हुई होगी। तो इसकी शुरुआत जो हुई है आपकी वो जुलाई 2003 में हुई है। और इसके अंतर्गत ये किन लोगों के लिए ये विशेष प्रोग्राम है, तो ये स्टूडेंट्स उन बालिकाओं के लिए हैं जो अपवंचित या फिर साधन विहीन क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं, उन बालिकाओं के लिए एक शिक्षा संबंधी विशेष योजना है ताकि उन बच्चों को भी शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ा जा सके, इसलिए इस प्रोग्राम को लागू किया गया। इसकी कुछ आवश्यकताएं हैं स्टूडेंट्स जिनको हमें जानना चाहिए एज अ टीचर। तो इसकी क्या आवश्यकताएं हैं, सबसे पहले हम इनको जानते हैं। तो इसकी आवश्यकता में पहला पॉइंट आपके लिए है कि समुदाय को बालिकाओं की शिक्षा के प्रति संवेदनशील एवं जागरूक बनाना, यानी कि जो समुदाय है, आपकी सोसाइटी है, उन सोसाइटी को बालिकाओं की शिक्षा के लिए संवेदनशील, संवेदनशील एवं जागरूक बनाना इनका मोटो है। कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स कि ये देखा गया है कि जो बालिकाएं हैं हमारे समाज में पहले क्या होता था, आज से 10 या 20 वर्ष पहले यानी स्वतंत्रता के बाद समाज में जो है गरीबी बहुत ज़्यादा थी, तो उस समय ये देखा जाता था कि जो गर्ल्स यानी कि जो पिछड़े वर्ग होते हैं या जो ज़्यादातर बैकवर्ड इलाके से बिलोंग करते हैं, वहाँ की जो लड़कियाँ हैं उनकी शिक्षा दीक्षा जो है वो ना के बराबर होती थी। तो इसका कहने का मतलब यह है कि सोसाइटी में ये माना जाता था कि लड़कियाँ तो जो है घर के कामकाज के लिए ही बनी हैं, यानी कि इनको आने वाले समय में घर का काम ही करना है, तो इनको पढ़ाई लिखाई सिखाकर क्या फ़ायदा है, उससे बेहतर यह है कि इनको घर के कामकाज ही पहले से सिखाए जाए। और एक निश्चित आयु के बाद यानी 14-15 वर्ष, 12-13 वर्ष में लड़कियों की शादी करा दी जाती थी। तो ये जो सोच थी स्टूडेंट्स, इस सोच को बदलने के लिए N P E G L programme को लागू किया गया, ताकि जो समुदाय में बालिकाओं की शिक्षा के प्रति जो संवेदनशील भावना है और जागरूक भावना है, इसको जागृत बनाया जा सके, लोगों के प्रति इसको जागरूक बनाया जा सके कि जैसे लड़कों के लिए शिक्षा ज़रूरी है वैसे ही लड़कियों के लिए भी शिक्षा काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इस बात से अवगत कराना जो है इसकी मेन आवश्यकता थी। इसके अंतर्गत दूसरा पॉइंट आपका ये बनता है स्टूडेंट्स कि प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक स्तर पर बालिकाओं के शिक्षा के प्रति शिक्षकों को प्रशिक्षण प्रदान करना। और ये भी देखा जाता था स्टूडेंट्स कि जो प्राथमिक और उच्च प्राथमिक लेवल पर जो लड़कियों को शिक्षाएं प्रदान की जाती थी, तो उसमें ये देखा जाता था कि जो पहली बात तो यह है कि गर्ल्स काफ़ी ज़्यादा, मतलब गर्ल्स जो है ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते थे हमारे समाज में, लड़कियों को बहुत कम पढ़ाया लिखाया जाता था, तो इसके लिए उनके टीचर्स की भी कमी पड़ती थी। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखा गया और ये देखा गया कि अगर आप प्राइमरी और उच्च प्राइमरी लेवल पर बालिकाओं की शिक्षा को बेहतर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको शिक्षक भी जुटाने होंगे। तो जो शिक्षक आप जुटाएंगे वो ज़्यादा पढ़े लिखे तो नहीं है, उस समय 10वीं या 12वीं पास ही मुश्किल से होते थे, तो ऐसे लोगों को ट्रेनिंग देना भी ज़रूरी था। तो इसीलिए विचार किया गया कि जो प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर पर जो बालिकाओं की शिक्षा के प्रति शिक्षकों को, यानी कि जो बालिकाओं की शिक्षा के प्रति जिन शिक्षकों का चुनाव किया जाएगा उनको प्रशिक्षण प्रदान करना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब हम उनको ट्रेन करेंगे तभी वो बच्चों को समझ पाएंगे और उन बच्चों की प्रॉब्लम्स को जान पाएंगे और उसका सही तरीके से उपचार कर पाएंगे। जैसे कि वर्तमान समय में हम बीएड या फिर डीएलएड जो भी बच्चे करते हैं, एक तरीके का प्रशिक्षण होता है ताकि हम पहले से ट्रेंड हो कि हमें किस तरीके से अपने आप को कक्षा में एग्जीक्यूट करना होता है। तो स्टूडेंट्स इस बात पर भी विशेष ध्यान दिया गया N P E G L के अंतर्गत। तो ये इसकी दो आवश्यकताएं मुख्य थी। इसके अंतर्गत इसके कुछ उद्देश्य भी है स्टूडेंट्स कि N P E G L की जो शुरुआत की गई इसके पीछे कुछ ना कुछ तो कारण ज़रूर रहा होगा। तो इसके उद्देश्य पर भी हम प्रकाश डालते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि इसका मेन उद्देश्य क्या था। तो पहला पॉइंट ये है कि जेंडर गैप को कम या दूर करना, यानी कि देखिए स्टूडेंट जो जेंडर गैप है, जैसे कि बॉयज़ बॉयज़ की अगर साक्षरता दर आप देखेंगे तो लगभग 65% के आसपास है वर्तमान समय में, और अगर गर्ल्स की आप देखेंगे तो लगभग 50 टू 52% के आसपास है। तो अभी भी कहीं ना कहीं जेंडर गैप आपको देखने को मिलते हैं। इसकी जब शुरुआत हुई थी लगभग 2003 1-2 के समय में, तो उस समय जो है बॉयज़ की जो साक्षरता दर है वो लगभग 60% के आसपास थी और जो गर्ल्स की जो साक्षरता दर है वो 30% से भी नीचे थी। तो कहीं ना कहीं जेंडर गैप काफ़ी देखने को मिलता था। तो इस जेंडर गैप को कम करना ही इसका मेन उद्देश्य था, ताकि लड़कियों को भी शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ा जा सके और लड़कियों की भी शिक्षा दीक्षा पर विचार विमर्श किया जा सके। तो इसीलिए N P E G L N P E G E L programme को लागू किया गया, जिससे जेंडर गैप को कम या दूर किया जा सके। इसके अंतर्गत दूसरा पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि समस्त जनपद की निम्न महिला साक्षरता दर वाली विकास खंड या न्याय पंचायत स्तर पर एक विद्यालय को मॉडल क्लस्टर के रूप में विकसित किया जाएगा। यानी कि दूसरा पॉइंट इसके अंतर्गत ये बनता है स्टूडेंट्स, ये डिसीजन लिया गया N P E G E L के अंतर्गत कि जो समस्त जनपद है, यानी कि जो जिला स्तर पर जहां पर भी महिलाओं की साक्षरता दर निम्न होगी, यानी कि महिला की साक्षरता दर बहुत कम होगी, ऐसे वाले विकास खंडों को, ऐसे वाले विकास खंड या फिर जो नए पंचायत स्तर होते हैं उस पर एक विद्यालय को, यानी कि जो विद्यालय है उसको मॉडल क्लस्टर स्कूल के रूप में, यानी मॉडल क्लस्टर स्कूल के रूप में उसको विकसित किया जाएगा। यानी कि जो भी जनपद के विकासखंड या नया पंचायत स्तर है उस पर विद्यालय की जगह, यानी कि जो विद्यालय खुलते हैं उसकी जगह एक मॉडल क्लस्टर स्कूल का विकास किया जाएगा, यानी मॉडल क्लस्टर स्कूल का विकास किया जाएगा, जिसके अंतर्गत लड़कियों की शिक्षा दीक्षा से रिलेटेड कुछ सुविधाएं प्रदान किए जाएंगे मॉडल क्लस्टर स्कूल के रूप में। ये स्टूडेंट्स था मॉडल क्लस्टर स्कूल। तो मॉडल क्लस्टर स्कूल के रूप में एक तरीके का विद्यालय आरंभ किया जाएगा, विकसित किया जाएगा, जहां पर लड़कियों की शिक्षा संबंधित कुछ सुविधाएं प्रदान किए जाएंगे ताकि बच्चों को आसानी हो शिक्षा प्राप्त करने में। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है तीसरा कि बालिकाओं के लिए उच्च प्राथमिक स्तर पर कार्य अनुभव की शिक्षा प्रदान करना, यानी कि जो बालिकाएं हैं स्टूडेंट्स, गर्ल्स है, उनके लिए उच्च प्राथमिक स्तर पर, यानी अपर प्राइमरी लेवल जो जिसे हम कहते हैं सिक्स टू एट्थ, तो six to eight six to eighth level पर जो बालिकाओं की शिक्षा को जो है कार्य अनुभवों की शिक्षा प्रदान करना, यानी कि उनको ऐसी शिक्षा प्रदान करना जिससे वो कुछ कार्य कर सके और अपने कार्य में अनुभव के आधार पर इम्प्लीमेंट कर पाएँ। तो इस प्रकार की भी सोच को विकसित करने का लक्ष्य रखा गया, यानी कि इसका उद्देश्य था कि जो उच्च प्राथमिक स्तर पर गर्ल्स है उनकी कार्य अनुभव की शिक्षा प्रदान करना, यानी कि ऐसी शिक्षा प्रदान करना जिसकी हेल्प से वो अपने कार्य को अनुभव के आधार पर कर सके। तो इस प्रकार से इस पर विचार किया गया। इसके अंतर्गत नेक्स्ट जो आपके उद्देश्य बनते हैं स्टूडेंट्स वो है फोर्थ कि गणित, अंग्रेजी, विज्ञान में कमजोर छात्रों के लिए रेमेडियल कैंप चलाया गया। यानी कि स्टूडेंट्स ये भी देखा गया कि जो N P E G L के अंतर्गत जो ये मॉडल क्लस्टर स्कूल विकसित किए गए, इसके अंतर्गत ये भी देखा गया जो उच्च प्राथमिक लेवल पर जो बच्चे होते हैं, यानी कि जो छात्राएं होती हैं, उनके लिए एक रेमेडियल कैंप चलाया जाए, क्योंकि ये देखा गया प्राइमरी लेवल पर जो गर्ल्स मतलब एजुकेशन प्राप्त करने के लिए विद्यालय जाते थे, कहीं ना कहीं उनका जो है सही तरीके से उनको शिक्षाएं प्राप्त नहीं हो पाती थी। तो इसीलिए उनकी जो गणित है या फिर अंग्रेजी विषय है या फिर विज्ञान विषय है, इसमें देखा जाता था कि जो छात्र है वो कमज़ोर होते थे। तो ऐसे कमज़ोर छात्रों के लिए एक रेमेडियल कैंप चलाया गया। यानी रेमेडियल कैंप का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि जो भी परेशानी है उस परेशानी की जांच करना, यानी कि अध्यापक उसकी जांच करेंगे कि उसको गणित में कहाँ पर प्रॉब्लम है और उसकी रेमेडियल यानी कि उसकी जांच करने के बाद उस बच्चे का किस तरीके से उपचार किया जा सके ये अध्यापक करेंगे। तो इसीलिए एक रेमेडियल कैंप चलाया गया, क्योंकि ये देखा गया है जो उच्च प्राथमिक लेवल पर जो बच्चे होते थे वो स्कूल नहीं जाते थे, क्योंकि उन वो स्वयं से ही स्कूल नहीं जाते थे, क्योंकि उनको ये देखा जाता था कि जो बच्चे प्राइमरी लेवल पर स्टार्टिंग में पढ़ते थे कहीं ना कहीं वो जो है क्षेत्र में एक तो पीछे रह जाते थे, तो पीछे रहने की वजह से या बहुत सारे कार्य करने की वजह से वो सही तरीके से फोकस नहीं हो पाते थे एजुकेशंस में। तो कहीं ना कहीं उनके जो सब्जेक्ट है जैसे गणित हो गया या फिर अंग्रेजी हो गया या फिर विज्ञान हो गया, तो ये बैकवर्ड इलाकों के जो बच्चे होते हैं इनके जो ये सब्जेक्ट्स है गणित, अंग्रेजी, विज्ञान, ये कमज़ोर विषय होने के कारण जब इनको उच्च प्राथमिक में एडमिशन मिलता था, यानी सिक्स टू एट्थ में जब इनको एडमिशन मिलता था, तो ये बच्चे स्टार्टिंग में तो विद्यालय जाते थे, लेकिन इनको जो है गणित विषय या अंग्रेजी विषय, विज्ञान विषय सही तरीके से समझ नहीं आ पाते थे, इसलिए स्वयं से ही स्कूल जाना बंद कर देते थे। तो जब स्वयं से स्कूल जाना बंद कर देते थे तो कहीं ना कहीं जो है बालिकाओं की साक्षरता दर में गिरावटें आ रही थी। तो इस चीज़ को ध्यान में रखा गया और जो N P E G L जो प्रोग्राम चलाया गया इसमें इन सभी बातों पर, इन सभी पहलुओं पर ध्यान दिया गया। तो इसके लिए एक रेमेडियल कैंप भी चलाया गया। स्टूडेंट्स, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। आपसे पूछा जा सकता है किस किस शिक्षा प्रोग्राम के अंतर्गत रिमीडियल कैंप चलाया गया, तो N P E G L आपके ऑप्शन में हो सकता है, अगर है तो वही आपका राइट हो जाएगा। या फिर आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि मॉडल क्लस्टर स्कूल किस प्रोग्राम के तहत विकसित किए गए, तो ये भी N P E G L के अंतर्गत है। स्टूडेंट्स, ये वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां से आपके super tet एग्जाम्स में प्रश्न उठा सकते हैं एग्जामिनर। यदि एग्जामिनर को टफ प्रश्न बनाना है, टफ पेपर तैयार करना है, वो इसी तरीके से पॉइंट से आपके लिए प्रश्न उठाएंगे। आशा करता हूं कि सभी पॉइंट्स आप समझ पा रहे हैं और इसको एक कहानी के तौर पर भी आप समराइज़ कर पा रहे हैं कि इस प्रोग्राम को विकसित करने के पीछे रीज़न क्या था। इसके अंतर्गत फिफ्थ पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स की मॉडल क्लस्टर स्कूल में दी जाने वाली सुविधाएं। देखिए, जो ये मॉडल क्लस्टर स्कूल को विकसित किया गया, इसमें जो सुविधाएं दी जाती थी उन सुविधाओं पर एक बार प्रकाश डालते हैं। तो इसके अंतर्गत पहला पॉइंट है कि पुस्तकालय की स्थापना, यानी कि देखिए जो विकास खंड या फिर न्याय पंचायत लेवल पर विद्यालय के लिए जो मॉडल क्लस्टर स्कूल खोले गए, इसके पीछे रीज़न ये है कि वहाँ पर पुस्तकालय की स्थापना करना, यानी कि लाइब्रेरी की स्थापना करना मॉडल क्लस्टर स्कूल का एक विशेष प्रोग्राम है। दूसरा है निःशुल्क यूनिफॉर्म की व्यवस्था करना, यानी कि जो बच्चे होते हैं उनके लिए निःशुल्क यूनिफॉर्म की व्यवस्था करना, ये भी मॉडल क्लस्टर स्कूल की एक विशेषताएं हैं। और लकड़ी की चौकी की व्यवस्था, यानी कि जो बच्चे यानी कि जो गर्ल्स, जो बालिकाएं बैठकर शिक्षा प्राप्त करते हैं उनके लिए लकड़ी की चौकी की व्यवस्था की गई ताकि वो बैठकर आसानी से अपनी शिक्षा को प्राप्त कर सके। तो ये स्टूडेंट्स मुख्य बातें हैं, मुख्य सुविधाएँ हैं जो मॉडल क्लस्टर स्कूल के अंतर्गत आते हैं। क्यों मॉडल क्लस्टर स्कूल की स्थापना की गई, इस शब्द से आपने जो पढ़ा है इसके पीछे जो रीज़न है वो भी आपको पता होना चाहिए कि पुस्तकालय की स्थापना करना ताकि बच्चों को नए नए तरीके के पुस्तक मिल सके, निःशुल्क यूनिफॉर्म की व्यवस्था करना, तो इसके लिए क्या है कि बच्चों को फ्री में निःशुल्क जो है यूनिफॉर्म प्रदान किया जा सके, और जो लड़कियां हैं वो उन्हें बैठने में जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए लकड़ी की चौकी की व्यवस्था करना।
ये सब मॉडल क्लस्टर स्कूल की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। ये सामान्य विद्यालय की जगह विकासखंड या न्याय पंचायत स्तर पर स्तर पर मॉडल क्लस्टर स्कूल की स्थापना क्यों की गई, तो इसके पीछे के ये मुख्य कारण हैं। आशा करता हूँ कि सभी पॉइंट्स आपको क्लियर हो पाए होंगे और आपने जाना N P E G L का फुल फॉर्म क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी और इसके क्या उद्देश्य रहे हैं। तो इन सभी पॉइंटों को आप समझ पाए होंगे। स्टूडेंट्स, ये वो पॉइंट है जहां से आपके super tet एग्जाम में सीधे-सीधे प्रश्न बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कस करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स, स्कूल चलो अभियान, यानी कि स्कूल चलो अभियान जो है जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं स्टूडेंट्स स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम, यानी स्कूल चलो अभियान जिसे हम एस आर पी शॉर्ट में कहते हैं और इसका फुल फॉर्म होता है एस आर पी का स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम। तो स्कूल चलो अभियान जिसे इंग्लिश में स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम कहा जाता है, इसका शॉर्ट फॉर्म एस आर पी है और फुल फॉर्म इसका स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम है। तो इसकी शुरुआत कब हुई, तो इसकी शुरुआत के अंतर्गत जो पहला पॉइंट है आपका ये है कि इस कार्यक्रम को 1 जुलाई 2006 से 31 जुलाई 2006 तक संचालित किया गया। यानी कि सर्वप्रथम इस कार्यक्रम को कब संचालित किया गया, तो 1 जुलाई 2006 से लेकर 31 जुलाई 2006 को इस कार्यक्रम को संचालित किया गया। यानी कि स्कूल चलो अभियान शब्द से आप समझ पा रहे हैं स्टूडेंट्स कि स्कूल चलो अभियान के अंतर्गत क्या होता है कि बच्चों को स्कूल जाने के लिए प्रेरित किया जाता है। तो इसको आपको पता है कि जो न्यू एडमिशन्स होते हैं वो जुलाई के मंथ में होते हैं, तो इसकी शुरुआत इसीलिए 1 जुलाई 2006 में सबसे पहली बार की गई और 1 जुलाई 2006 से लेकर 31 जुलाई 2006 तक इस प्रोग्राम को चालू रखा गया, जिसके अंतर्गत हर गांव हर शहर में बच्चों को स्कूल चलो अभियान के साथ जोड़ा गया, उन्हें प्रेरित किया गया। तो ये एक तरीके का कार्यक्रम चलाया गया था जो केंद्र सरकार के द्वारा चलाया गया था। इस कार्यक्रम को स्कूल चलो अभियान के नाम से जानते हैं। तो ये डेट आप ज़रूर ध्यान रखेंगे इसकी, इस कार्यक्रम को कब संचालित किया गया था, तो 1 जुलाई 2006 से लेकर 31 जुलाई 2006 के बीच में इस कार्यक्रम को चलाया गया था या संचालित किया गया था। इसके अंतर्गत दूसरा पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स, 6 से 14 वर्ष तक सभी बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान संविधान ने दिया है तथा सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत किए जा रहे प्रयासों के बावजूद भी बच्चे स्कूल से बाहर थे। इसीलिए प्रदेश सरकार ने इस अभियान को चलाकर बच्चों के नामांकन को बढ़ाना चाहती थी। यहाँ पर थोड़ा सा स्टूडेंट टाइपिंग एरर है, ये ना है तो बढ़ाना चाहती थी, यानी कि जो प्रदेश सरकार है वो इस अभियान को इसलिए चला रही थी कि इस अभियान को चलाकर बच्चों के नामांकन को बढ़ाया जा सके। तो कहने का मतलब आपको पता है कि हमारे संविधान में प्रावधान दिए हुए हैं जो हमने संवैधानिक, अ, जो हमने संवैधानिक अधिकार पढ़े हैं शिक्षा से रिलेटेड, तो उसके अंतर्गत आपको बताया गया है कि 6 से लेकर 14 वर्ष तक के जो सभी बालक हैं उनके लिए भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है संविधान के अंतर्गत। तो संविधान में 6 से 14 वर्ष तक के बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। और सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत आप पढ़ चुके हैं कि सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत ये थीम अपनाया गया कि सभी पढ़े और सभी बढ़े। तो इसके बावजूद भी ये देखा गया, सर्व शिक्षा अभियान को 2001 में लागू किया गया और इसके बावजूद भी ये देखा गया कि जो बच्चे होते हैं वो स्कूल से बाहर थे, यानी कि ज़्यादातर बच्चे जो है जितने जितने बच्चे विद्यालय में होने चाहिए उससे भी काफ़ी ज़्यादा कम बच्चे जो है वो विद्यालय में उपस्थित होते थे, लगभग 20%, बाकी 80% बच्चे जो है वो बाहर रहते थे। तो कहीं ना कहीं सर्व शिक्षा अभियान को चलाने के बावजूद भी इस चीज़ को देखा गया कि अभी भी बच्चों के अंदर या जो पेरेंट्स है उनके अंदर जागरूकता उत्पन्न नहीं हुई है और बच्चों को स्कूल में नहीं भेजे जा रहे, यानी कि इनको शिक्षा की मुख्य धारा से नहीं जोड़ा गया। तो इसीलिए जो है इस स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम यानी स्कूल चलो अभियान को चालू किया गया, ताकि प्रदेश सरकार यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार ये चाहती थी कि इस अभियान को चलाकर बच्चों के नामांकन को बढ़ाया जा सके, इसीलिए इस अभियान को चलाया गया। और इस अभियान को 1 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक इस अभियान को 2006 में चलाया गया। तो इसीलिए ये पॉइंट आपसे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जा सकता है कि स्कूल चलो अभियान की शुरुआत कब की गई या इसका संचालन कब से कब तक किया गया और क्यों किया गया उसके बारे में भी आप जान चुके हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि अब प्रत्येक वर्ष जुलाई के महीने में स्कूल चलो अभियान चलाया जाता है। यानी कि ये बात आपसे पूछा जा सकता है कि स्कूल चलो अभियान कब चलाया जाता है, तो ये प्रत्येक वर्ष जुलाई के मंथ में चलाए जाते हैं, क्योंकि 1 जुलाई से लेकर 31 जुलाई इसका टाइम पीरियड है। तो 1 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक स्कूल चलो अभियान को प्रत्येक वर्ष चलाया जाता है और इसकी सर्वप्रथम शुरुआत हुई थी 2006 में, यानी 1 जुलाई 2006 से लेकर 31 जुलाई 2006 को सर्वप्रथम इसे संचालित किया गया था और उसके बाद से प्रत्येक वर्ष जुलाई के महीने में इस स्कूल रेडीनेस प्रोग्राम को चलाया जाता है। तो आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके एग्जाम्स में बन सकते हैं उसको भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपके लिए स्टूडेंट्स कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना, यानी कस्तूरबा गांधी, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। स्टूडेंट्स आप समझ पा रहे हैं इसको शॉर्ट में कहा जाता है के, यानी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है इसको के जी बी वी कहा जाता है और इसको इंग्लिश में भी यही कहा जाता है, इसी नाम से जाना जाता है, K for Kasturba, G for Gandhi, B for Balika और वी फॉर विद्यालय। तो के जी बी वी जिसका फुल फॉर्म होता है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। तो इसकी शुरुआत कब हुई? देखिए इसकी शुरुआत 2004-5 में की गई, यानी कि 2004-5 में केंद्र सरकार के द्वारा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का प्रारंभ किया गया। इसके अंतर्गत आपका दूसरा पॉइंट बनता है स्टूडेंट्स की अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग, अल्पसंख्यक वर्ग की बालिकाओं के लिए दुर्गम क्षेत्रों में आवासीय सुविधा सहित शिक्षा प्रदान करना।
देखिए जो के जी वी वी यानी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का जो प्रारंभ है यानी कि इसकी जो शुरुआत है वो तो आपके 2004-5 में की गई, लेकिन इसके पीछे रीज़न है कि इसकी शुरुआत क्यों की गई। तो जो अनुसूचित जाति और जनजाति के जो लोग होते थे या जो पिछड़े वर्ग होते थे या फिर जो अल्पसंख्यक वर्ग होते थे, उनकी बालिकाओं के लिए यानी कि जो लड़कियां होती थी, जो अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़े वर्ग अल्पसंख्यक वर्ग, जो ग्रामीण क्षेत्र में जो ये अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़े वर्ग अल्पसंख्यक वर्ग के जो बालिकाएं होती थी उनको शिक्षा की मुख्य धारा से वंचित रखा जाता था। ये जो स्टूडेंट्स है ये उच्च प्राथमिक लेवल के लिए है, यानी कि सिक्स टू एट्थ के जो बच्चे एजुकेशन प्राप्त करते हैं अपर प्राइमरी लेवल पर, उच्च प्राथमिक लेवल पर, उन बालिकाओं के लिए है। ये देखा जाता था कि प्राथमिक स्कूल होते थे यानी प्राथमिक विद्यालय होते थे, उसमें उसमें बालिकाओं को तो फिर भी भेजा जाता था जो वन टू फिफ्थ की शिक्षा लेने के लिए बच्चे जाते थे, उसमें लड़कियों को तो भेजा जाता था, लेकिन जो अपर प्राइमरी लेवल के जो स्कूल्स है वो प्रत्येक गांव में नहीं होते थे, थोड़ा सा दूर हुआ करता था। तो इसी वजह से क्या है, जो पेरेंट्स होते थे वो अपने जो लड़कियां हैं वो थोड़े से एज में जब वो बारह तेरह साल के आसपास पहुंचते थे, जब वो सिक्स क्लास में आते थे तो लगभग उनकी एज बारह तेरह के आसपास होती थी। तो उस समय जो पेरेंट्स होते थे वो अपनी लड़कियों को विद्यालय जो थोड़ा सा गांव से दूर होने की वजह से वो विद्यालय नहीं भेजते थे। तो वो इस कारण से बच्चों को विद्यालय नहीं भेजते थे क्योंकि लड़कियां जो है अब बड़ी हो गई हैं और उसके दो एक साल बाद उनकी शादियां करा दी जाती थी, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि गांव की जो सोच विचार है वो कुछ अलग अलग हटके थी। तो इसी वजह से बालिकाओं के अंदर ये देखा गया कि इनकी जो साक्षरता दर है वो कहीं ना कहीं जो है लड़कों के मुकाबले काफ़ी कम थी। तो इस चीज़ को ध्यान में रखा गया और जो अनुसूचित जाति जनजाति जो पिछड़े वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के जो बालिकाएं हैं वो दुर्गम क्षेत्र में उनके विद्या उनके घर और विद्यालय के बीच काफ़ी डिस्टेंस होने की वजह से उनको शिक्षा की मुख्य धारा से वंचित रखा जाता था। तो इसके लिए क्या किया कि आवासीय सुविधाएं सहित शिक्षा प्रदान करने के लिए इस के जी बी वी की स्थापना की गई, यानी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की स्थापना इसलिए की गई, एक तरीके के आवासीय विद्यालय है ये जिसके अंतर्गत हॉस्टल बनाए जाते थे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के अंतर्गत गर्ल्स हॉस्टल बनाए जाते थे जिसके अंतर्गत लड़कियों को हॉस्टल में रहकर ही शिक्षा प्राप्त करने की सुविधाएं प्रदान की जाती थी। क्योंकि डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से पेरेंट्स जो है लड़कियों को विद्यालय में नहीं भेजते थे, तो इस कारण से जो है गवर्नमेंट की तरफ से जो है हॉस्टल का निर्माण किया गया कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत लड़कियों को जो है हॉस्टल में रहकर शिक्षा प्राप्त करने का मौका मिलता था। तो इसकी शुरुआत की गई 2004 और 5 में, और ये अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़े वर्ग अल्पसंख्यक वर्ग की बालिकाओं के लिए जो है दुर्गम क्षेत्र में आवासीय सुविधा सहित शिक्षा प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट को भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है।
तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि उच्च प्राथमिक में व्याप्त असंतुलन को दूर करना एवं आवासीय योजना उपलब्ध करना। देखिए उच्च प्राथमिक जो अपर प्राइमरी लेवल पर जो असंतुलन व्याप्त था उस असंतुलन को दूर करना और आवासीय योजना, आवासीय योजना उपलब्ध करना, यानी कि आवासीय योजना बनाना ताकि जो उच्च प्राथमिक लेवल पर काफ़ी ज़्यादा असंतुलन है मेल और फीमेल के एजुकेशंस को लेकर, यानी कि लड़कियों के शिक्षा को लेकर जो गैप है, जेंडर गैप है शिक्षा से रिलेटेड, उस चीज़ को कम करने के लिए इस आवासीय योजना का शुभारंभ किया गया और इसका नाम कस्तूरबा गांधी बालिका योजना के अंतर्गत रखा गया, जिसमें उच्च प्राथमिक लेवल यानी सिक्स टू एट की शिक्षा प्राप्त करने के लिए लड़कियों को हॉस्टल में रहकर शिक्षा प्राप्त करने के मौके दिए गए। इसके अंतर्गत इसका मेन लक्ष्य था स्टूडेंट्स के लिंग भेद को समाप्त करना। देखिए मेन कुल मिलाकर बात वही है कि लड़कियों की जो साक्षरता दर है वो लगभग 30% से कम थी और लड़कों की साक्षरता दर लगभग 60% के आसपास थी। तो इनके बीच में जो ये जेंडर गैप था, इस जेंडर गैप को कम करने के लिए, यानी कि इस लिंग भेद को कम करने के लिए, यानी कि इस जेंडर गैप को कम करने के लिए ही इस प्रोग्राम का शुभारंभ किया गया, यानी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का शुभारंभ इसी कारण से किया गया ताकि जो महिलाओं की साक्षरता दर है और पुरुषों की साक्षरता दर है उसमें लिंग भेद को कम किया जा सके। तो इसके अंतर्गत जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए बन सकते थे स्टूडेंट्स, उन सभी को मैंने आपके सामने कलेक्ट किया। आपसे पूछा जा सकता है कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की शुरुआत कब हुई, तो 2004-5 में हुई। किस लिए इसकी शुरुआत की गई, तो दुर्गम क्षेत्रों में आवासीय सुविधा सहित शिक्षा प्रदान करना इनका मुख्य लक्ष्य था, क्योंकि दुर्गम क्षेत्र की जो बालिकाएं हैं वो शिक्षा प्राप्त करने के लिए विद्यालय नहीं जा पाते थे, तो इसीलिए जो है इस प्रोग्राम को लागू किया गया। और इस प्रोग्राम को लागू करने के पीछे और उद्देश्य ये था कि उच्च प्राथमिक में जो संतुलन, असंतुलन व्याप्त था उस असंतुलन को दूर करने के लिए इस आवासीय योजना को उपलब्ध कराया गया। और चौथा पॉइंट इसके अंतर्गत ये है कि लिंग भेद को समाप्त करना इनका मुख्य लक्ष्य था। I hope आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और इस पॉइंट को भी इजीली समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है आपकी इस प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास टॉपिक के अंतर्गत, और वो है स्टूडेंट्स समेकित बाल विकास सेवा, यानी समेकित बाल विकास सेवा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है early childhood care and education, यानी early childhood care and education जिसको हिंदी में कहा जाता है समेकित बाल विकास सेवा। इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो इसकी शुरुआत हुई 2 अक्टूबर 1975 में की गई। यानी कि आपसे सीधा सीधा पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स कि early child care education, early child इसका शॉर्ट फॉर्म होता है E C C E, E C C E, यानी कि इसको शॉर्ट में स्टूडेंट्स ई सी सी ई कहा जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है early child care and education. Hindi में इसको कहा जाता है समेकित बाल विकास सेवा, और समेकित बाल विकास सेवा की शुरुआत हुई 2 अक्टूबर 1975 में। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि इसके अंतर्गत गर्भवती महिला के स्वस्थ पोषण एवं शिक्षा का प्रावधान किया गया। यानी कि जो समेकित बाल विकास सेवा है, early child care and education है, इसकी शुरुआत और इसके अंतर्गत जो गर्भवती महिलाएं हैं, यानी गर्भवती महिला के स्वस्थ पोषण और शिक्षा का प्रावधान इसके अंतर्गत किया गया। यानी early child care and education के अंतर्गत जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके स्वास्थ्य को लेकर, उनके पोषण को लेकर और उनके शिक्षा को लेकर इसमें प्रावधान किए गए। गर्भवती महिलाओं को इसलिए शामिल किया गया स्टूडेंट्स कि गर्भवस्थ शिशु से छः वर्ष तक के शिशु, यानी कि जो गर्भवती महिला के अंतर्गत जो उसके पेट में जो बच्चा पल रहा है गर्भवस्थ शिशु, उस गर्भवस्थ शिशु से लेकर और वो शिशु जब तक छः वर्ष तक का नहीं हो जाता उनके लिए जो है स्वस्थ पोषण और शिक्षा का ध्यान रखना जो है वो गवर्नमेंट का है। और इसके लिए गवर्नमेंट ने early child care and education programme को लागू किया। क्योंकि कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स कि जो गर्भवस्थ शिशु होता है, जो जन्म से लेकर छः वर्ष के बीच में होता है, यदि उस बच्चे का स्वास्थ्य ठीक होगा, यदि उस बच्चे को सही तरीके से पोषण मिल पाएगा और उसके बाद जब उस वो स्वस्थ होगा, उसे सही तरीके से पोषण मिलेगा, तभी वो शिक्षा की मुख्य धारा से सही ढंग से जुड़ सकता है। और बच्चे जो होते हैं वो राष्ट्र की संपत्ति है, क्योंकि आने वाले समय में वो बच्चा आगे बढ़कर जो भी कुछ करेगा वो देश के सहयोग में करेगा। इसलिए इस बात को ध्यान रखा गया। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए एपीजे अब्दुल कलाम है, जब एपीजे अब्दुल कलाम जी का जन्म हुआ और जन्म से लेकर छः वर्ष तक में यदि हम बच्चों को इस तरीके से सही तरीके से उसके स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उसके पोषण का ध्यान रखें, तो बच्चा आने वाले समय में सही ढंग से शिक्षा प्राप्त कर पाएगा, क्योंकि उसका स्वास्थ्य ठीक होगा, उसे पोषण ठीक मिला होगा, तो वो शिक्षा की मुख्य धारा से सही ढंग से जुड़ पाएगा। और जब बच्चा सही ढंग से शिक्षा की मुख्य धारा से जुड़ेगा तो कहीं ना कहीं वो अपने जीवन में जो भी डेवलपमेंट करेगा वो राष्ट्र के हित में होगा। तो इसलिए ये सब चीज़ों को ध्यान में रखकर ही early child care and education programme को लागू किया गया। तो इसकी शुरुआत आपसे पूछी जा सकती है और इसका मेन उद्देश्य आपसे पूछा जा सकता है। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि समेकित बाल विकास सेवा को बाद में अर्ली चाइल्ड केयर एजुकेशन यानी ई सी सी ई में कर दिया गया, यानी कि इसको समेकित बाल विकास सेवा हिंदी में कहा जाता है और इंग्लिश में इसको ई सी सी ई यानी early child care and education कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स इसकी शुरुआत कब हुई ये इंपॉर्टेंट है, इसके अंतर्गत किन पर विशेष ध्यान दिया गया ये इंपॉर्टेंट है, और इसका नाम बदलकर ई सी सी ई कर दिया गया ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपके लिए कलेक्ट किए और ये जो पॉइंट था आपके इस टॉपिक का यानी प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास का आखिरी टॉपिक था। आशा करता हूँ कि यहाँ तक जो भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए वो सभी पॉइंट्स आपको क्लियर हो पाए होंगे। लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट्स आपके मन में बनता है इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूँ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें।
मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में practice set के साथ। तैयार रहिएगा और इस टॉपिक को अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, रिवाइज़ कीजिए, इसके प्रॉपर नोट्स बनाकर इसको रिवाइज़ कीजिए और उसके बाद practice set में मिलते हैं, देखते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।